Hello welcome to the my channel. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सिक्स क्लास की जो एनसीईआरटी है हिस्ट्री की, उसका पहला चैप्टर। ये सीरीज़ हम शुरू करेंगे और uh, इसके आगे सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ सभी क्लास की जो हम एनसीईआरटी है वो हम कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम सिक्स क्लास की फर्स्ट चैप्टर हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है what, where, how and when. ठीक है कि वो मतलब कि उन जो उस टाइम में लोग रहते थे उनके बारे में हमें पता करना है कि वो क्या खाते थे, क्या पहनते थे और क्या जो रिचुअल्स है, कल्चर है वो प्रैक्टिस करते थे। और वेयर मतलब कि कौन सी जगहों पर वो जाते थे, शिफ्ट करते थे और हाउ कैसे वो मतलब अपनी सर्वाइवल को अंजाम देते थे और ये कैसे सब कुछ होता था, इन सब चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो उस टाइम के पीपल थे, लोग थे, क्या खाते थे, किस टाइप के क्लॉथ्स वो पहनते थे, ठीक है, और किस तरह के हाउस में वो रहते थे। ये सब चीज़ें हमें इस चैप्टर में पता चलेंगी। और हमें ये भी पता चलेगा कि किस कि वो जहाँ पे रहते थे, hunters, herders, farmers, rulers, merchant, priest, craft persons and artist, musician, scientist, ये वहाँ पे ऐसे लोग रहते थे। और जो गेम्स है, किस तरह के गेम्स जो है वो वहाँ के बच्चे खेला करते थे, ठीक है, किस तरह के गेम्स खेला करते थे और किस तरह की स्टोरीज़ वो सुना करते थे और किस तरह के सॉन्ग्स वो गाया करते थे, ठीक है। और जो लाइफ होती थी हंटर्स, हर्डर, फार्मर्स की वो किस तरह की थी और किस टाइप के क्लॉथ और फूड वो क्लॉथ पहनते थे और फूड वो खाते थे, ये सब चीज़ें हम जानेंगे। अब लोग रहते कहाँ थे, हमने ऐसा इसमें इसमें पढ़ा है कि जो बैंक ऑफ रिवर थी नर्मदा की, नर्मदा की जो बैंक ऑफ रिवर थी उसके किनारे लोग रहा करते थे, ठीक है। ये ये थाउजेंड्स ऑफ ईयर की बात है। जो लोग रहते थे बैंक ऑफ नर्मदा रिवर के पास और उनको कुछ प्लांट्स और अपने सराउंडिंग सराउंडिंग्स के बारे में पता होता था, वहाँ के कुछ जो जंगलों में हर्ब्स एंड श्रब्स मिलते थे, कौन सी चीज़ खानी है, कौन से प्लांट्स को वो मेडिसिन्स के लिए अप्लाई करते थे, ये सब नॉलेज उनको होती थी। और वो कुछ रूट्स कलेक्ट करते थे, फ्रूट और अदर फॉरेस्ट प्रोडक्ट जैसे कि फूड वगैरह अपने कंजम्पशन के लिए वो कलेक्ट करते थे। और सम टाइम वो एनिमल्स को भी हंट करते थे, ना सिर्फ वो सिर्फ फॉरेस्ट प्रोडक्ट पे डिपेंडेंट थे, बल्कि वो जो एनिमल्स होते थे उनको भी हंटिंग करते थे उनकी और उसको वो खाते थे।
कुछ वुमेन्स जो कि वहाँ पे वुमेन्स और मेंस का जो the area where womens and mens first began to grow crop such as a wheat barley जो फ़र्स्ट टाइम जो मैन एंड वुमेन ने जो ग्रो किया था, वो था वीट एंड बार्ले ठीक है? वीट और बार्ले वहाँ पे ग्रो किया था उन्होंने आठ हज़ार साल पहले। जो लोग people also began to look after animal और लोग एनिमल रेयरिंग भी करते थे, जैसे कि शिप गोट कैटल जो कि गाँव में रहते थे और ये इस तरह के गोट वो पालते थे, ठीक है? और वहाँ पे जैसे कि फ़र्स्ट जो फ़सल ग्रो हुई थी वहाँ पे फ़र्स्ट ग्रो फ़सल जो नॉर्थ में हुई थी विंध्या रेंज में, वो राइस था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। और 2500 ईयर एगो हमने देखा कि जो जो सिटीज़ थी, जो कि बैंक ऑफ़ गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरी के इर्द गिर्द जो डेवलप हुई थी और सी कोस्ट भी उसके साथ ही था, उन सब चीज़ों के बारे में हम आगे जानेंगे। एंशंट टाइम में अगर हम देखें तो गंगा जो थी और उसकी ट्रिब्यूटरी जो थी उसके साथ, और अगर हम साउथ में देखें तो जिस वहाँ पे जो स्टेट एस्टेब्लिश हुआ था जिसको मगधा कहा जाता है और जो कि अभी प्रेजेंट बिहार में सिचुएटेड है। And men and women moved in search of livelihood and also to escape from natural disaster like floods and drought. किसी एक जगह पर वो रहते थे और कभी ज़्यादा ड्रॉट आ जाने पर या फिर ज़्यादा फ्लड्स आ जाने पर उनको मूव करना पड़ता था, माइग्रेट करना पड़ता था एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। This movement of people enriched our culture tradition. इस तरह से क्या होता था कि एक जगह के लोग हैं, उन्हें वहाँ पे फ्लड्स आ गया और ड्रॉट आ गई, जिसकी वजह से उन्हें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी और वो दूसरी जगह, दूसरे स्टेट में मूव कर गए, माइग्रेट कर गए। तो इससे क्या होता था कि वो अपना कल्चर, जो रिचुअल्स, जो कल्चर होते थे वो दूसरे स्टेट में जाते थे, वहाँ पे स्प्रेड करते थे और वहाँ के जो कल्चर्स थे वो अपनाते थे। तो इस तरह से क्या होता था कि जो कल्चर ट्रेडिशन थे वो काफ़ी रिच एंड रिच होने शुरू हो गए। People have shared a new ways of carving stone, जो अपने वो स्किल्स होते थे, जो उनकी क्वालिटी होती थी वो वहाँ के लोगों के साथ शेयर करते थे और जो वहाँ की स्किल्स और क्वालिटीज़ होती होती थी वो खुद अपनाते थे। और वो इस तरह से पता चला है कि कुछ वो carving stone, composing music, cooking food, ये सब चीज़ें जो वैरायटीज़ हैं वहाँ पे देखने को मिली हैं। अब कुछ लैंड के नाम हम देखते हैं। Our country is known by both words India and Bharat. India को हम इंडिया भी कहते हैं और भारत भी कहते हैं। The word India comes from Indus. जो इंडिया का वर्ड है वो इंडस से आया है, जिसको हम सिंधु भी कहते हैं संस्कृत में। ईरानियन और ग्रीक्स जब आए यहाँ पे, नॉर्थ वेस्ट से आए वो पच्चीस सौ ईयर एगो, उन्होंने इसको हिंडोज कहा। इंडिया को उन्होंने हिंडोज कहा कि ये इंडियंस का इंडियंस का लैंड है, तो इस वजह से उन्होंने इसको इंडोज कहा। और इस वजह से Land of east of the river was called India. ये जो रिवर के ईस्ट का लैंड है वो इंडिया कहा गया, ठीक है। तो जो name Bharat was used for a group of people lived in the north west. Bharat जो शब्द था वो जो ग्रुप ऑफ पीपल थे जो कि नॉर्थ वेस्ट में रह रहे थे उन, उनके नाम पर ये उनको भारत कहा जाता था। And who are mentioned in the Rigveda, जो कि ऋग्वेदा में भी मेंशन्ड है, ठीक है, जो ऋग्वेदा में भी मेंशन्ड है। अर्लीस्ट कॉम्पोजिशन अगर हम देखें संस्कृत की 35 ईयर एगो की है, later it used for the country, और लेटर इसको कंट्री के लिए यूज्ड किया गया था, राइट। अब कुछ पास्ट के बारे में देखते हैं। One way through which we can find out about our past is by reading a book and writing written long ago. अगर हम कुछ अपने पास्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे पास दो ही uh, तरीके होते हैं। या तो हम उस टाइम की जो बुक्स uh, लिखी गई हों वो उसको पढ़कर हम uh, उस टाइम के बारे में जान सकते हैं। अदरवाइज़ जो प्री हिस्टोरिक की की चीज़ों के बारे में जानने के लिए, जैसे कि हमने एग्जीबिशन वगैरह यूज़ किया था, तो उसके थ्रू हम जान सकते हैं। तो जो बुक्स हमें मिली हैं, जो जो हमें पास्ट के बारे में बताती हैं, उस बुक्स को मनुस्क्रिप्ट कहा गया है, क्योंकि ये रिटन बाय हैंड, ये बिल्कुल हाथ से लिखी गई हैं। दिस वो रिटन ऑन पाम लीव्स, ये पाम लीव्स पे भी लिखी गई हैं। And specially prepared bark of the of a tree known as a birch, और ये जो वो पेड़ के uh, जो छाल होती है ऊपरी वाली, uh, उसके थ्रू भी ये लिखा गया है, उस पर भी लिखा गया है। Which grows in the Himalaya, जो कि हिमालयंस हिमालयंस एरिया में ये पाया जाता है। और जो बुक डील करती है ऑल काइंड ऑफ सब्जेक्ट से, जो जैसे कि religious belief, practices, life of king, medicine and science, besides वो epics, poem, plays as well, ये सब बुक्स उस टाइम में लिखी जाती थी। इंस्क्रिप्शन देख लेते हैं। Inscription are writing on relatively hard surfaces. Inscription जो है वो हार्ड सरफेसेस पे लिखी जाती थी, जैसे कि कोई प्लेयर, कोई कोई पिलर, सॉरी, कोई पिलर बना दिया, कोई स्तूपा बना दिया, तो उस पर जो इंस्क्रिप्शंस है वो बना दी। ऐसा हमें अशोका टाइम के जो इंस्क्रिप्शंस है पिलर्स पे जो मिले हैं, हार्ड हार्ड रॉक्स वगैरह पे वो पाए गए हैं। स्टोन पे, मेटल पे इंस्क्रिप्शन लिख दी। और पास्ट में अगर हम देखें तो when king wanted their order inscribe so that people could see, king चाहते थे कि uh, जो लोग हैं वो इस इंस्क्रिप्शंस के थ्रू उनको जाने और uh, उनकी जो रीडिंग स्किल्स है वो भी इम्प्रूव हो और वो उनकी uh, जो भी गाथा है उसके बारे में वो जाने। रीड एंड ओबे देम, उसको पढ़ें और उसकी रिस्पेक्ट करें। They used inscription for this purpose, इस तरह से वो इस इंस्क्रिप्शन का यूज़ करते थे। There are other kind of inscription as well where man and women recorded what they did, मतलब और टाइप की इंस्क्रिप्शन भी पाई गई हैं जहाँ पर मैन और वुमेन ऐसी चीज़ें लिखते थे जो वो डेली लाइफ में करते थे, ठीक है, जैसे कि किंग्स एंड क्वींस, <clears throat> ठीक है।
ये चीज़ें वो करते थे और वो इंस्क्रिप्शन में लिखते थे। फॉर एग्जांपल जैसे कि कोई बैटल वगैरह वो जीत गए तो उस उस बैटल के जीतने की खुशी में उन्होंने कुछ इंस्क्रिप्शन लिखवा दिए। जैसे कि फ़तेहपुर सीकरी जो कि अकबर ने बनवाई है और जो ऐसी चीज़ें हैं जो बनाई गई हैं, राइट। आर्कियोलॉजिस्ट जो कि पर्सन है जो कि रिमेन्स होता है बिल्डिंग के स्टोन के, उसको स्टडी करते हैं, पेंटिंग्स वगैरह को, उनको आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। और ये ऑल्सो एक्सप्लोर करते हैं एक्सकेवेटेड जो कि tools, weapons, pots, pans, ornaments, coins वगैरह जो फाउंड होते हैं उसको वो एक्सप्लोर करते हैं। और वो बोन्स और एनिमल्स, बर्ड्स, फिश, ये इन सब चीज़ों के ऊपर भी वो जो कि पास्ट में खाई पी गई हैं उन चीज़ों के बारे में वो स्टडी करते हैं। हिस्टोरियन जो एक वर्ड यूज़ करते हैं, जो सोर्स वो रेफ़र करते हैं, information found from the manuscripts, inscription and archaeology, वो तीन चीज़ें रेफ़र करते हैं अपनी जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए, मनुस्क्रिप्ट, इंस्क्रिप्शन एंड आर्कियोलॉजी। और जो सोर्सेज उनको फाउंड हुए हैं जो कि उन्हें सीखने को मिलता है, और ये बहुत ही ज़्यादा एडवेंचर भी होता है। So historian archaeologist are like to detectives, वो एक डिटेक्टिव्स की तरह होते हैं who use all the sources like clues and find out about our past. वो एक छोटे छोटे क्लूज के थ्रू थ्रू भी वो पास्ट के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं। अब डेट का क्या मतलब है? And the years are counted from the date of the birth of Jesus. Jesus के बर्थ के पहले और जीसस के बर्थ के बाद इस तरह से डेट को काउंट किया जाता है, जो कि फाउंडर हैं क्रिश्चियनिटी के। All dates before the birth of Christ are counted backward, जो कि जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बिफोर जो चीज़ें हुई हैं उसको बैकवर्ड्स कहा जाता है। And usually have letter B C, जो उनके बाद की चीज़ें हैं उसको लेटर लेटर बी सी जो कि एडेड ऑन, राइट। अब इस बुक में भी refer the dates going back from the present using 2000 as our starting point and 2000 means 2000 year after the birth of Christ. तो ये सब चीज़ें हैं। आज के लिए इतना ही। हमारा जो फर्स्ट चैप्टर वो ख़त्म हो चुका है। हम जल्द ही दूसरा चैप्टर लेकर आएंगे। So stay tuned and if you like the video please like, share and subscribe. Thank you, thank you so much.